Hello and once again welcome to this platform of Education Adda. बच्चे, हम लोग amu class 9th का entrance exam का 20 डेज़ का क्रैश कोर्स कर रहे हैं और उसमें जो हमारा आज जो लेक्चर है वो मैथमेटिक्स का फर्स्ट चैप्टर रेशनल नंबर, इसको हम लोग पढ़ेंगे बच्चे। ठीक है, तो बहुत अच्छे से इस चैप्टर को हम लोग पढ़ने वाले हैं। पहले हम इस चैप्टर के अंदर जितने भी कंसेप्ट्स हैं, वो चीज़ हैं, वो सब चीज़ पढ़ेंगे। उसके बाद हम उस पर क्वेश्चंस करेंगे जो भी हमारे amu exam में अब तक के रेशनल नंबर से क्वेश्चन आए हुए हैं। ठीक है बच्चे, तो आइए स्टार्ट करते हैं सेशन को। और सेशन को स्टार्ट करने से पहले आप सभी बच्चे एक बार वीडियोस को लाइक ज़रूर कर दें, ठीक है, और शेयर कर दें। और जो भी बच्चे फर्स्ट टाइम चैनल से जुड़ रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। ठीक है बच्चे, और उसके बाद क्या है कि आप लोग कमेंट करके बताएंगे कि अगर इस लेक्चर्स में आपको कहीं पे भी कोई डाउट होगा तो आप लोग कमेंट सेक्शन में वो चीज़ लिखेंगे, हम उस कमेंट को देखते हैं। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं। और इस लेक्चर में हम लोग जो पढ़ने वाले हैं तो ये हमारा रेशनल नंबर में इतने सारे टॉपिक्स हम पढ़ने वाले हैं। उसके बाद हम लोग इस पर क्वेश्चंस करेंगे। तो सबसे पहले क्या पढ़ेंगे, सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे कि नेचुरल नंबर किसको कहते हैं। उसके बाद पढ़ेंगे कि होल नंबर किसको कहते हैं, इंटीजर्स किसको कहते हैं। उसके बाद रेशनल नंबर में रेशनल नंबर्स के प्रॉपर्टीज़ को पढ़ेंगे, रेशनल नंबर के बारे में, रेशनल नंबर का डेफिनेशन और उसके प्रॉपर्टीज़। ये हमारे चार प्रॉपर्टीज़ होते हैं, closure properties, commutative properties, associative properties और डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टीज़। ये चारों प्रॉपर्टीज़ को हम समझेंगे। ठीक है, उसके बाद रिप्रेजेंटेशन ऑफ रेशनल नंबर और नंबर लाइन, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि ये हमारा जो एग्ज़ाम है entrance exam, इसमें हम लोग थ्योरेटिकल क्वेश्चन हमारे नहीं आते, एमसीक्यू क्वेश्चन आते हैं, तो ये रिप्रेजेंट करना उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। उसके बाद एक टॉपिक है rational number between two any rational number, मतलब दो रेशनल नंबर के बीच के हम लोग तीसरा चौथा जितने भी नंबर्स हैं वो सब चीज़ हम लोग निकालने का तरीका इसमें सीखेंगे। उसके बाद एडिटिव इनवर्स सीखेंगे और उसके बाद मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स सीखेंगे। तो ये सारे टॉपिक्स है इस चैप्टर में, हम लोग ये चीज़ पढ़ेंगे आज। उसके बाद सभी टॉपिक से रिलेटेड सब कंसेप्ट को हम लोग पढ़ लेंगे पहले, उसके बाद हमसे क्वेश्चंस करेंगे। वो क्वेश्चन करेंगे जो हमारे एग्जाम में आए हुए हैं इस चैप्टर से, ताकि आप लोग को पता चल जाए बच्चे कि इस चैप्टर से किस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में, ये सब चीज़ आपको समझ में आ जाए। तो आइए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले। और इसमें हम लोग सबसे पहले जो देखते हैं ये नंबर लाइन से समझ लेते हैं कि इंटीजर्स किसको कहते हैं, होल नंबर्स किसको कहते हैं, नेचुरल नंबर्स किसको कहते हैं। तो ये एक नंबर लाइन है। नंबर लाइन पे हमको पता होता है कि सारे नंबर्स, मतलब एक निगेटिव इन्फिनिटी से लेकर के प्लस इन्फिनिटी तक पे सारे नंबर्स हमारे नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट रहते हैं। बीच में सेंटर में हमारा ज़ीरो होता है, उस ज़ीरो को हम लोग क्या बोलते हैं, ना ही तो उसको नेगेटिव बोलते हैं ना ही उसको पॉजिटिव बोलते हैं। ठीक है, तो एक बात यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा कि ज़ीरो से इस साइड में, ये जो हमारा ज़ीरो से इस साइड में ये नंबर है, ये हमारा पॉजिटिव नंबर है। ज़ीरो के इधर लेफ्ट साइड में जो है ये हमारा नेगेटिव नंबर है, निगेटिव नंबर है। इसमें क्या है कि 1 से लेकर के इन्फिनिटी तक जितने भी नंबर्स हैं उन सारे नंबर्स को हम बोलते हैं नेचुरल नंबर। कौन सा नंबर बोलते हैं बच्चे? नेचुरल नंबर बोलते हैं। तो अगर नेचुरल नंबर का डिफिनेशन आप लोग बुक में पढ़े होंगे और अगर नेचुरल नंबर का डिफिनेशन बोला जाए तो क्या बोलेंगे? All counting numbers are called natural numbers. और काउंटिंग हम लोग कहाँ से स्टार्ट करते हैं बच्चे? काउंटिंग हम लोग 1 से स्टार्ट करते हैं, 0 से स्टार्ट नहीं करते हैं। तो 1 से लेकर के जितने भी हमारे पॉजिटिव इन्फिनिटी तक के जितने सारे नंबर्स हैं वो सारे नंबर्स हमारे कैसे कहलाते हैं? नेचुरल नंबर कहलाते हैं। उसी नेचुरल नंबर में अगर हम 0 को इंक्लूड कर दें, ये 0 को अगर इंक्लूड कर दें उसी नेचुरल नंबर्स में, तो वो हमारा ग्रुप बन जाता है होल नंबर का। तो होल नंबर का डिफिनेशन क्या हो जाएगा? होल नंबर का डिफिनेशन हो जाएगा a number start with 0। वो नंबर का सीरीज जो हमारा 0 से स्टार्ट हो उस सीरीज के कॉम्बिनेशन को हम लोग होल नंबर बोलते हैं, ठीक है। और सारे नंबर्स मतलब निगेटिव इन्फिनिटी से लेकर के पॉजिटिव इन्फिनिटी तक के बीच का सारे नंबर्स को अगर ले लें तो सारे नंबर्स को हम लोग इंटीजर्स बोलते हैं। मतलब इंटीजर्स में हमारे नेगेटिव नंबर्स भी आ जाते हैं, इंटीजर्स में हमारे पॉजिटिव नंबर्स भी आ जाते हैं, इंक्लूडिंग 0। ये सारे नंबर्स हमारे आ जाते हैं भाई इंटीजर्स में। होल नंबर्स में क्या होता है? होल नंबर्स में हमारा 0 से स्टार्ट होता है, ठीक है। तो अगर होल नंबर का डिफिनेशन लिखा जाए तो होल नंबर का डिफिनेशन हम लोग क्या लिख सकते हैं? होल नंबर के टर्म में एक और चीज़ इस तरह से हम लोग लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं कि होल नंबर अगर हम लिखें तो होल नंबर के जगह पे हम लोग जैसे होल नंबर जो लिख रहे हैं ये चीज़, तो हम लोग 0 इंटू क्या लिख सकते हैं? नेचुरल नंबर लिख सकते हैं ना बच्चे। होल इंटू नहीं, मतलब 0 प्लस नेचुरल नंबर, ठीक है। यहाँ से लिखते हैं, यहाँ पे से, ठीक है। होल नंबर अगर लिखें तो 0 मान के चलो, उसके साथ साथ प्लस या ऐड जो भी 0 के साथ नेचुरल नंबर, ठीक है, नेचुरल नंबर। ये चीज़ इस वजह से बता रहे हैं ताकि जो आपको हम बताएं ये चार लाइन यहाँ पे से एक क्वेश्चंस बनते हैं हमारे। क्वेश्चंस ये है, all natural numbers are whole number या all whole numbers are natural number, true false है। तो इसमें कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है, कौन सा स्टेटमेंट फॉल्स है। यहाँ पे आपको क्या दिखवाया है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ऑल नेचुरल नंबर्स के बारे में बात कर रहे हैं। तो ऑल नेचुरल नंबर्स, हमारा नेचुरल नंबर कहाँ से स्टार्ट हो रहा है? नेचुरल नंबर हमारा 1 से स्टार्ट हो रहा है। वही चीज़ लिख रहा है कि all natural numbers are whole number, क्या सभी नेचुरल नंबर्स होल नंबर हो सकते हैं? बिल्कुल सही भाई, अब सभी हमारे नेचुरल नंबर, क्योंकि ये 1 से स्टार्ट हो रहा है और ये होल नंबर के अंदर ही पूरा नेचुरल नंबर का ग्रुप आ जा रहा है, ठीक है। तो ये हमारा फर्स्ट स्टेटमेंट क्या हो जाएगा? फर्स्ट स्टेटमेंट बच्चे हमारा ट्रू हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा फर्स्ट स्टेटमेंट बच्चे? फर्स्ट स्टेटमेंट हमारा ट्रू हो जाएगा। ये हमारा क्या है? ये हमारा ट्रू हो जाएगा। All whole numbers are natural number, क्या ये सभी होल नंबर्स नेचुरल नंबर हो सकते हैं? अब देखो इसी फिगर में होल नंबर्स हमारा 0 से स्टार्ट होता है, नेचुरल नंबर हमारा 1 से स्टार्ट होता है, तो मतलब एक पहले ही नेचुरल नंबर हमारा स्टार्ट होता है, तो 0 हमारा होल नंबर है नहीं, लेकिन इस स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग वो क्या बता रहा है कि 0 भी हमारा एक नेचुरल नंबर है, तो ये नहीं हो जाएगा, ये हमारा फॉल्स हो जाएगा। तो ये एक क्वेश्चन बनता है इस जगह से, इस वजह से इसको हमको समझाने का ज़रूरत था, इस वजह से हम आपको समझा रहे थे ये चीज़। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब बढ़ते हैं किस पे, रेशनल नंबर्स पे, कि रेशनल नंबर्स किसको कहते हैं बच्चे। रेशनल नंबर्स जो होता है कि कोई भी नंबर, अगर कोई भी नंबर हमारा p by q के फॉर्म में हो, बोलिएगा सर ये p और q क्या है, कोई भी फ्रैक्शन के फॉर्म में है, जैसे 2 है, 2 है एक रेशनल नंबर, तो हम 2 को क्या लिख सकते हैं, 2 बाई 1 लिख सकते हैं ना बच्चे। तो अगर इसके अकॉर्डिंग देखें तो अगर इसको इक्वेट करें तो p बराबर यहाँ से हम लोग 2 लिख सकते हैं, ठीक है, और q बराबर हम लोग क्या लिख सकते हैं, 1 लिख सकते हैं। और इसी के साथ एक कंडीशन है कि इस कंडीशन में क्या है कि q is not equal to 0। कहना का मतलब ये है कि q जो डिनोमिनेटर है रेशनल नंबर में वो हमारा 0 नहीं होना चाहिए। मतलब अगर रेशनल नंबर का डेफिनेशन देखें जैसे तो 2/3, 5/4 ये सारे रेशनल नंबर्स हैं और सारे जो डिनोमिनेटर है जो p और q है, q भी हमारा कभी भी 0 नहीं होना चाहिए। इसके अकॉर्डिंग क्या है, मतलब 3 हमारा 0 के बराबर नहीं होना चाहिए, 4 हमारा 0 के बराबर नहीं होना चाहिए, ये सब चीज़ नहीं होना चाहिए, तभी वो हमारा नंबर रेशनल नंबर कहलाएगा। अगर हम क्या करें, अगर हम लिखें 2/0 लिख दें तो एनीथिंग डिवाइडेड बाय 0 वो क्या हो जाता है बच्चे, वो हमारा अनडिफाइंड हो जाता है। क्या होता है, अनडिफाइंड हो जाता है। तो ये हमारा रेशनल नंबर नहीं होगा, ये क्या हो जाएगा, not rational number, ठीक है, not rational number, ये हमारा रेशनल नंबर नहीं होगा। क्यों? क्योंकि अगर इसको p by q से इसको कंपेयर करें, अगर हम p by q से कंपेयर करें तो यहाँ पे p बराबर तो 2 आ जा रहा है, लेकिन q बराबर हमारा 0 के आ जा रहा है। और कंडीशन क्या कहता है कि q हमारा 0 के बराबर नहीं होना चाहिए, तभी वो हमारा रेशनल नंबर कहलाएगा। तो रेशनल नंबर का डेफिनेशन क्या हुआ कि कोई भी नंबर, कोई भी फ्रैक्शन अगर p by q के फॉर्म में है, चाहे वो a by b के फॉर्म में है, तो जो डिनोमिनेटर है वो 0 नहीं होना चाहिए, ठीक है। और हमारे जितने भी नंबर्स है, जैसे नेचुरल नंबर्स है 1 2 3 4 5, तो सभी नंबर्स के नीचे हमारे 1 छुपा हुआ होता है, तो सारे के सारे हमारे रेशनल नंबर्स कहलाते हैं बच्चे, ठीक है। ये चीज़ समझ में आया, रेशनल नंबर का कंसेप्ट आपको समझ में आना चाहिए। अब हम लोग देखते हैं कि comparison and ordering of rational numbers, मतलब कि रेशनल नंबर्स को कैसे कंपैरिजन करते हैं और ऑर्डर करते हैं। जैसे यहाँ पे पहला केस है, पहला केस में लिखा हुआ है कि rational number having the same denominator, मतलब एक ऐसा रेशनल नंबर जिसका सेम डिनोमिनेटर हो तो उसमें हम लोग कंपेयर कैसे करेंगे। अगर मान के चलिए कोई एक एग्जांपल ले लेते हैं, एग्जांपल के तौर पे 11/12 एक रेशनल नंबर ले लेते हैं, दूसरा ले सकते हैं 7/12 हम रेशनल नंबर ले लिए। तो इसको अगर हमको कंपेयर करना पड़ेगा तो हम किसको, जिसका सेम डिनोमिनेटर है, अगर नीचे इसमें भी 11/12 है, 7/12 है, डिनोमिनेटर हमारा सेम है, तो हम इसमें क्या करते हैं, कंपेयर सिर्फ हम न्यूमरेटर्स को करते हैं। किसको कंपेयर करते हैं, सिर्फ हम लोग न्यूमरेटर को कंपेयर करते हैं। न्यूमरेटर को देखेंगे तो हम लोग यहाँ से न्यूमरेटर से क्या पता चलेगा, न्यूमरेटर से ये पता चलेगा 11 जो है हमारा बड़ा है 7 से, तो इस हिसाब से हमारा क्या हो जाएगा, ये 11/12 जो है ये हमारा बड़ा हो जाएगा किससे, 7/12 से। तो कह क्या रहा है कि अगर रेशनल नंबर्स में सेम डिनोमिनेटर है बच्चे, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको सिर्फ न्यूमरेटर्स को कंपेयर करना पड़ेगा और उसी के अकॉर्डिंग आप फ्रैक्शन को बता सकते हैं कि कौन सा रेशनल नंबर बड़ा है, कौन सा रेशनल नंबर हमारा छोटा है।
दूसरा केस है हमारा कि rational numbers having the same numerators. अगर रेशनल नंबर में हमारा सेम न्यूमरेटर रहे, जैसे क्या है कि 7/10 है और 7/12 है। अब देख लो यहाँ पे ऊपर न्यूमरेटर हमारा सेम है, इस केस में क्या है, न्यूमरेटर हमारा सेम है और डिनोमिनेटर हमारा क्या है, डिफरेंट है। तो इस केस में आपको क्या करना है, डिनोमिनेटर पे ध्यान देना है और इसके अकॉर्डिंग आपको क्या पता चलेगा, 10 जो है 12 से छोटा है। तो आपको फ्रैक्शन को अगर बताना रहे तो हम ये बता सकते हैं कि 7/10 जो है ये क्या है, स्मॉलर देन है किससे, 7/12 से। ठीक है, तो इस तरह से हम लोग कंपेयर करते हैं कब, जब हमारा डिनोमिनेटर सेम हो या न्यूमरेटर सेम हो और फ्रैक्शन को कंपेयर करना रहेगा तो जो सेम रहता है उसी के अकॉर्डिंग हम लोग कंपेयर करके बता देते हैं कि कौन सा फ्रैक्शन बड़ा है कौन सा फ्रैक्शन छोटा है। बच्चे ये चीज़ क्लियर हुआ? हमें नहीं लगता है कि इस चीज़ में कोई डाउट हुआ होगा आप सभी को बच्चे। ये बहुत ईजी चीज़ है, ठीक है, बहुत आसान सी चीज़ें हैं ये सब चीज़ आपको समझ में आना चाहिए। ठीक है बच्चे, अब बात करेंगे किसका हम लोग डिफरेंट का। अब बात करेंगे किसका, डिफरेंट का। Rational numbers having different denominator and numerator. जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मान के चलो क्या किया जाए, 4/5 है, ठीक है, एंड क्या करना है, 3/4 है। इस दोनों में आपको कंपेयर करना है कि कौन सा हमारा फ्रैक्शन जो है वो है बड़ा है कि छोटा है, कंपेयर करना है आपको। Rational number having the different numerator and denominator, मतलब कि डिफरेंट न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर है, मतलब देख रहे हो यहाँ पे कोई सेम नहीं है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको एलसीएम लेना पड़ेगा। एलसीएम ऑफ किसका, 5 का और 4 का। तो यहाँ से आप जब आप एलसीएम ले लेंगे तो बच्चे इसका एलसीएम आ जाता है 20 आ जाता है। ठीक है, करना क्या है कि इस फ्रैक्शन का जो डिनोमिनेटर है उसको आप सेम कर दीजिए। जब एलसीएम ले लिए हो तो तुम क्या करो, इसको सेम कर दो। जैसे 4/5 है बच्चे, तो 5 को 20 बनाने के लिए हम लोग कितना से मल्टीप्लाई करेंगे, 4 से मल्टीप्लाई करेंगे, तो आपको ऊपर भी 4 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा हमारा 16/20। 4/5 बन गया हमारा 16/20। वही फ्रैक्शन क्या है, 3/4 है बच्चे, 3/4 है और 4 को आपको डिनोमिनेटर कितना बनाना है, 20 बनाना है। तो 20 बनाने के लिए आपको कितना से, 5 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो किसी भी फ्रैक्शन में जब आप मल्टीप्लाई करते हैं तो ऊपर नीचे सेम नंबर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, नहीं तो फ्रैक्शन क्या हो जाएगा, नहीं तो फ्रैक्शन हमारा चेंज हो जाएगा। जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, 5 3 15 हो जाएगा, ऊपर क्या हो जाएगा, 20 हो जाएगा। अब हमारा केस कैसा बन गया, केस बन गया देख रहे हो 16/20 और 15/20, मतलब कि सेम डिनोमिनेटर वाला केस बन गया। जब सेम डिनोमिनेटर वाला केस बन गया तो हम आपको क्या बताए थे कि सिर्फ आपको क्या करना है, न्यूमरेटर को कंपेयर करना है। तो इससे क्या पता चल जाएगा, डिनोमिनेटर हमारा सेम है तो 16 is greater than क्या हो जाएगा, 15। तो हम लोग लिख सकते हैं 16/20 is greater than 15/20, ये चीज़ लिख सकते हैं। तो इस तरह से हम लोग कंपेयर कर सकते हैं किसी भी दो रेशनल नंबर्स को जब उसका डिफरेंट क्या हो, न्यूमरेटर्स हो और डिनोमिनेटर्स हो। ठीक है बच्चे, इसी क्वेश्चन पे एक अरेंज करने के लिए आ जाता है कि आपको अरेंज करना है। क्वेश्चन कैसे आ जाता है, क्वेश्चन ये आ जाता है, क्वेश्चन दे देगा कि आपको अरेंज करना है। ठीक है, क्या करना है बच्चे, अरेंज करना है, arrange the rational number, arrange the rational number, ठीक है। रेशनल नंबर को अरेंज करना, कैसे कैसे अरेंज करना भाई, एक तो पहला असेंडिंग में अरेंज करना है, ठीक है, असेंडिंग में अरेंज करना है। दूसरा कैसा करना है, दूसरा हमारा डिसेंडिंग में अरेंज करना है। तो हम असेंडिंग वाला बता देते हैं कि करना क्या है आपको, ठीक है। डिसेंडिंग में अरेंज करना है, अरेंज करना है असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में, ठीक है, लिख देते हैं शॉर्ट में, डिसेंडिंग में अरेंज करना है। जैसे क्वेश्चन ये है हमारा 3/5 है, 4/3 है, 7/4 है और -3/6 है एंड -3/4 है। आपको इसको असेंडिंग और डिसेंडिंग में अरेंज करना है, ठीक है। डिसेंडिंग ऑर्डर में आपको क्या करना है, इसको अरेंज करना है। तो ये सारे फ्रैक्शंस है बच्चे, इसको आपको असेंडिंग डिसेंडिंग में अरेंज करना है। हम आपको क्या बताए थे कि जब करना क्या हो, जब असेंडिंग डिसेंडिंग करना हो तो सारे का डिनोमिनेटर आप सेम कर दो। कैसे सेम करेंगे बच्चे सारे का डिनोमिनेटर, तो आप क्या करो, आप इस सब का एलसीएम ले लो बच्चे, ठीक है। एलसीएम किसका ले लो, एलसीएम ले लो किसका, 5 का ले लो, 3 का ले लो, नीचे वाले सबका एलसीएम ले लो, 6 का ले लो और 4 का ले लो। इसका एलसीएम ले लोगे तो इसका एलसीएम आ जाएगा 60। जब 60 आ जाएगा तो तुम्हारे पास जितना फ्रैक्शन है, जैसे पहला फ्रैक्शन कितना है, पहला फ्रैक्शन है मेरा 3/5, ठीक है, 3/5 है। तो आपको 5 को मतलब क्या बनाना है, 60 बनाना है, डिनोमिनेटर को 60 बनाना है। तो डिनोमिनेटर को 60 बनाने के लिए इसमें आपको कितना से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, 12 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। टेबल याद होना चाहिए, 12 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो आप ऊपर भी 12 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना बन जाएगा, ये बन जाएगा हमारा 36/60। पहला फ्रैक्शन बन गया। दूसरा फ्रैक्शन बनाना है 4 बाई क्या है बच्चे, 4/3 है, और इस 3 को 60 बनाना है तो आपको 20 से मल्टीप्लाई करना, 20 तिया के 60 होता है, तो ऊपर भी 20 से करना पड़ेगा। तो ये क्या बनेगा बच्चे, ये बन जाएगा हमारा 80/60, ठीक है। तीसरा अगर हमारा कौन सा फ्रैक्शन है, 7/4 है, 7/4 है तो सेम 4 है, तो 4 को 60 बनाने के लिए 15 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और ऊपर भी हमको 15 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो ये बन जाएगा 105, 15 7 105 होता है और 15 चौके 60, ये 60 होता है। तो ये फ्रैक्शन बन गया। और फ्रैक्शन बना लेते हैं, और हमारा कौन सा फ्रैक्शन बन गया, 7/4 हो गया। अब -3/6 है। अब इस 6 को अगर हमको 60 बनाना है तो 10 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और ऊपर भी हमको 10 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो ये हो जाएगा माइनस का 30 अपॉन का 60, ये हो जाएगा एक फ्रैक्शन चौथा वाला, ठीक है, चौथा वाला फ्रैक्शन हो जाएगा। पांचवा फ्रैक्शन है क्या कि माइनस का 3/4, 4 को आपको 60 बनाना है तो 15 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और ऊपर भी 15 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो ये क्या बन जाएगा, माइनस का 45 बन जाएगा और 60 बन जाएगा। अब देख रहे हो सारे फ्रैक्शन का हम डिनोमिनेटर सेम कर लिए। आपको करना क्या है, सिर्फ आपको न्यूमरेटर्स को कंपेयर करना है और क्या करना है बच्चे, आपको अरेंज कर लेना है किसमें, असेंडिंग और डिसेंडिंग में। तो आसानी से ये आप लोग कर लेंगे। तो ये चीज़ समझ में आ गया कि पहले करना क्या है, उसके बाद अरेंज कर लीजिए, चाहे असेंडिंग में बोल रहा हो चाहे डिसेंडिंग में बोल रहा हो। तो अरेंज करोगे जब तो आपको फ्रैक्शन को लिखना पड़ेगा, ये नहीं कि आपको ये 30 अपॉन इसका वैल्यू लिखना पड़ेगा। जैसे 36 अपॉन 60 है तो इसका वैल्यू, तो आपको आंसर अगर मान के चलिए अगर आपको सॉल्व करना है और आंसर लिखना है यहाँ पे, तो यहाँ पे अगर हम फर्स्ट वाले का असेंडिंग का आप लिख रहे हैं तो असेंडिंग का आपको इस तरह से -3/4, उसके बाद क्या -3/6, उसके बाद क्या है 3/5, उसके बाद क्या बच्चे 4/3, उसके बाद क्या है 7/4। इस तरह से आपको असेंडिंग ऑर्डर मतलब छोटा से बड़ा करना पड़ेगा। डिसेंडिंग में करना है तो डिसेंडिंग में सबसे पहले छोटा कौन हो जाएगा बढ़ते से, तो ये उल्टा हो जाएगा जस्ट 7/4 इसी का हो जाएगा। उसके बाद क्या हो जाएगा 4/3 हो जाएगा, उसके बाद क्या हो जाएगा 3/5 हो जाएगा, उसके बाद क्या हो जाएगा -3/6 हो जाएगा, उसके बाद क्या हो जाएगा -3/4 हो जाएगा बच्चे। तो असेंडिंग में और डिसेंडिंग में आपको क्या करना है, उसके फ्रैक्शन का वैल्यूज लिखना है, ये नहीं कि वही फ्रैक्शन का वैल्यूज। अब आपको दे देगा क्वेश्चन और बोलेगा कि इसमें ये चार ऑप्शन डिसेंडिंग असेंडिंग का साइन का चेंज करके दे देगा, बोलेगा कौन सा ऑप्शन सही है। तो इस तरह से भी हमारे क्वेश्चंस आते हैं बच्चे, ठीक है। और एक चीज़ बताते हैं कि अगर आपको कभी क्या करे दो फ्रैक्शन में कंपेयर करने के लिए दे दे, ठीक है, सिर्फ दो में बोल दे कि कौन सा फ्रैक्शन बड़ा है कौन सा फ्रैक्शन छोटा है, तो आप नोट करके ये चीज़ लिख लीजिए कि दो वाले को किस तरह से सॉल्व करना है। अब मान के चलिए 4/6 है एक फ्रैक्शन और दे दिया 3/5 एक फ्रैक्शन दे दिया, और आपको बोल रहा है कि इसको सॉल्व करके बताना है कि कौन सा फ्रैक्शन बड़ा है कौन सा छोटा है। तो जब दो कभी फ्रैक्शन दे ना बच्चे, तो दोनों को हम क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देंगे, ठीक है। दो अगर फ्रैक्शन दे तो हम लोग सिंपली क्या करते हैं, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, इसका मल्टीप्लाई इसके साथ, इसका मल्टीप्लाई इसके साथ। जब इसका इसके साथ करोगे तो ये तो कितना हो जाएगा भाई, ये हो जाएगा 20 हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा 18 हो जाएगा। और 18 और 20 में कौन बड़ा है, 18 और 20 में 20 बड़ा है, तो आपका कौन सा फ्रैक्शन हो जाएगा 4/6 बड़ा हो जाएगा कितना, 3/5 से। तो इस तरह से भी हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। कब सॉल्व कर सकते हैं, जब आपको दो फ्रैक्शन कंपेयर करने के लिए दे, दो रेशनल नंबर कंपेयर करने के लिए दे, ठीक है। फ्रैक्शन बोल रहे हैं इस वजह से क्योंकि एक p/q के फॉर्म में है तो रेशनल नंबर भी हमारा p/q के फॉर्म में है। तो कभी दो रेशनल नंबर कंपेयर करने में दे तो आपको एलसीएम निकालने का उतना ज़रूरत नहीं है, सीधा आप क्रॉस मल्टीप्लाई करके आप कंपेयर कर सकते हो बच्चे, ठीक। अब आइए आगे बढ़ते हैं कि एडिशन ऑफ रेशनल नंबर किसको कहते हैं। कि एडिशन ऑफ रेशनल नंबर करने का तरीका यही है, यही फ्रैक्शन ले लेते हैं। मान के चलिए के चलिए 4/6 ले लिया मैंने और आपको ऐड करना है 5/3 को। करने का तरीका यही है, या तो इसका डिनोमिनेटर सेम कर लीजिए या तो इसका न्यूमरेटर सेम कर लीजिए। डिनोमिनेटर सेम करने का तरीका यही है, इन दोनों का एलसीएम ले लीजिए, ठीक है। एक तरीका बता रहे हैं, एलसीएम लोगे किसका, 6 और 13 का एलसीएम लोगे तो 6 एंड 13 का अगर हम लोग एलसीएम लेते हैं तो ये कितना हो जाएगा, 6 और 13, सॉरी 13 नहीं 3 है, तो 6 और 3 का एलसीएम 6 हो जाएगा बच्चे। जब 6 और 3 का एलसीएम 6 हो गया तो 4/6 है और आपको डिनोमिनेटर सेम करना है तो ये तो पहले ही से 6 है तो 1 1 से मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये हो जाएगा 4/6। इस फ्रैक्शन का अगर डिनोमिनेटर हमको क्या बनाना है, 6 बनाना है, तो इसको 2 से मल्टीप्लाई करोगे, इसको 2 से मल्टीप्लाई करोगे तो ये कितना बनेगा, 10/6 बनेगा। तुम्हारे पास अब दो फ्रैक्शन आ गया 4/6 और 10/6, ठीक है। ऐड करना है तुमको, डिनोमिनेटर सेम है तो सिंपल सा तुम नीचे 6 लिख लोगे, उसके बाद क्या है 4 प्लस का 10 कर लोगे तो ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा तुम्हारा 14/6। सिंपल ये है। या तो तुमको एलसीएम लेकर के डिवाइड वाला मेथड से भी तुम सॉल्व कर सकते हो ये चीज़, तो तुम्हारे पास ऑप्शन है, जो तरीका तुमको आता है वो तरीका तुम कर सकते हो, बट तुम क्लास इस लेवल पे हो कि तुमको ये सब तरीका बताया गया, अभी 8 पढ़ के आया वो चीज़, ठीक है। अब यहाँ पे मान के चलो इसको फ्रैक्शन में या इसको रिड्यूस कर लो भाई, इसको रिड्यूस करोगे तो ये क्या आ जाएगा, 7/3 हो जाएगा, और जब इसको होल नंबर में चेंज करोगे तो ये 2 होल नंबर 1/3 हो जाएगा, ठीक है। मिक्स फ्रैक्शन में चेंज करोगे तो ये चीज़ होता है। इस तरह से हम लोग किसी भी रेशनल नंबर को ऐड कर सकते हैं एलसीएम लेकर के, ठीक है बच्चे। ये एक तरीका है एडिशन का। अब हम लोग बात करेंगे किसका, प्रॉपर्टीज का बात करेंगे। प्रॉपर्टीज ऑफ रेशनल नंबर किसको कहते हैं, प्रॉपर्टीज ऑफ रेशनल नंबर कैसा कैसा प्रॉपर्टीज है इसमें, और ये चीज़ हम लोग पढ़ने वाले हैं, ठीक है बच्चे। अब सबसे पहला जो प्रॉपर्टीज है हमारा क्लोजर प्रॉपर्टी है कि क्लोजर प्रॉपर्टी किसको कहते हैं। क्लोजर प्रॉपर्टी जो होता है हमारा, अगर क्लोजर प्रॉपर्टी का फर्स्ट हम किसके बारे में बात करें, पहले हम लोग एडिशन के बारे में बात करते हैं, ठीक है। क्लोजर प्रॉपर्टी के हम लोग किसका फर्स्ट हम लोग एडिशन के बारे में बात करते हैं कि अगर एडिशन करें क्लोजर प्रॉपर्टी का, ठीक है, क्या करें बच्चे, एडिशन करें अगर हम लोग क्लोजर प्रॉपर्टी का, तो ये बात क्लोजर प्रॉपर्टी ये चीज़ कहता है कि अगर आपके पास एक रेशनल नंबर है और दो रेशनल नंबर है, अगर दोनों रेशनल नंबर को आप ऐड कीजिएगा या सब्ट्रैक्ट कीजिएगा या मल्टीप्लाई कीजिएगा तो जो रिजल्ट आएगा वो भी आपका रेशनल नंबर होगा। ये हमारा क्लोजर प्रॉपर्टी कहता है और उसी को हम लोग वेरीफाई करते हैं एडिशन से, सब्ट्रैक्शन से, मल्टीप्लिकेशन से और डिवीजन से कि अगर हम दो रेशनल नंबर को ऐड करें तो क्या रिजल्ट हमारा रेशनल नंबर आ रहा है, या दो रेशनल नंबर को हम डिवाइड करें तो रेशनल नंबर हमारा क्या आ रहा है, डिवाइड करने के बाद रेशनल नंबर आ रहा है कि कोई दूसरा नंबर आ रहा है। तो उसी हिसाब से हम लोग क्लोजर प्रॉपर्टी में ये चीज़ पढ़ते हैं और इसको सॉल्व करते हैं। अगर एग्जाम्पल के तौर पे देखें तो अगर एक रेशनल नंबर ले लेते हैं, हम लोग ले लिया 3/2, ठीक है, प्लस कर लिया मैंने 7/2 एक रेशनल नंबर से। जब इसको प्लस करेंगे तो ठीक है, तो हमारा ये न्यूमरेटर डिनोमिनेटर सेम है तो सिंपल सा नीचे तो 2 आ जाएगा और 7 और 3 कितना हो जाएगा, 10 आ जाएगा। तो ये भी हमारा एक कैसा था, ये भी हमारा एक रेशनल नंबर था बच्चे, ठीक है, ये भी क्या था, एक रेशनल नंबर था। और जब हमारा ऐड करके आया ये भी क्या है, एक रेशनल नंबर है, ये भी क्या है, एक रेशनल नंबर है बच्चे, ये भी हमारा एक रेशनल नंबर है। बोलिएगा सर इसको रिड्यूस कर लेंगे तो ये 5 आ जाएगा, जब 5 आ जाएगा तो 5 के नीचे भी तो 1 है, ठीक है, जितना नंबर है उसके नीचे भी तो 1 है, तो 5/1 मतलब p by Q के फॉर्म में q हमारा not equal to 0 है, तो ये भी हमारा रेशनल नंबर है। तो क्लोजर प्रॉपर्टी हमारा एडिशन को सेटिस्फाई किया, ठीक है। दूसरा अगर बात करें किसका, सब्ट्रैक्शन का बात करें, ठीक है, किसका, सब्ट्रैक्शन के बारे में बात करें, ठीक है, एक मिनट, सब्ट्रैक्शन के बारे में बात करें तो सब्ट्रैक्शन क्या होता है, अगर दो रेशनल नंबर ले लें, 7/2 ले लें, इसमें से हम 3/2 माइनस कर दें तो क्या यहाँ से आएगा 4/2। इसको सॉल्व करोगे तो दो दो तो दो तो ऐसे ही हमारा क्या है, डिनोमिनेटर सेम है, तो 7 में से 3 घटाएंगे तो 4/2। तो यहाँ भी हमारा ये भी क्या है, एक रेशनल नंबर है, और ये भी क्या है, एक रेशनल नंबर है। तो सब्ट्रैक्शन भी सेटिस्फाई कर रहा है, एडिशन भी सेटिस्फाई कर रहा है, यही हमारा होता है क्लोजर प्रॉपर्टी। अगर हम लोग मल्टीप्लाई करें, ठीक है, अगर हम लोग मल्टीप्लाई करें, क्या करें बच्चे, मल्टीप्लाई करें, तो उसमें देख लेते हैं कि अगर मल्टीप्लाई करने पे भी हमारा रेशनल आ रहा है कि कोई दूसरा आ रहा है, ठीक है। मल्टीप्लाई करने पे अगर देखा जाए तो जैसे 3/2 एक रेशनल नंबर है और 7/2 एक रेशनल नंबर है, मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, ऊपर तो 21 हो जाएगा, नीचे 2 दूनी 4 हो जाएगा। तो ये देख रहे हो, ये भी हमारा क्या है, एक दो रेशनल नंबर है और ये भी हमारा क्या है, रेशनल नंबर है। तो मल्टीप्लाई में भी हमारा क्या होता है, मल्टीप्लाई में भी हमारा ये सेटिस्फाई कर रहा है बच्चे। अगर वही अगर हम लोग डिवाइड में देख लें, चौथा क्या करें, डिवाइड में देख लें, ठीक है, किस में देख लें भाई, डिवाइड में देख लें कि क्लोजर प्रॉपर्टी हमारा एप्लीकेबल है कि नहीं। तो दो रेशनल नंबर ले लेते हैं, एक 3/2 ले लेते हैं रेशनल नंबर, इसको करना है डिवाइड 7/2 से। अब देखो एक बात बताते हैं तुमको, जब कभी भी डिवाइड करना रहे ना बच्चे, तो हम लोग ज़्यादा डिवीजन का यूज़ नहीं करेंगे, ठीक है। करना क्या है कि 3/2 को ऐसे रखना है, इस डिवाइड को मल्टीप्लाई में बदल दो, बाकी इसका रेसिप्रोकल कर दो, 2/7 कर दो, 2 से 2 काट लो, ये कितना हो जाएगा, 3/7 हो जाएगा, ठीक है। तो हम देख रहे हैं कि जब हम दो रेशनल नंबर लिए थे डिवीजन के लिए, तो ये तो रेशनल था ही, ठीक है, ये क्या था, ये तो रेशनल था ही। बाद में जब रिजल्ट आया तो ये भी हमारा कैसा रहा, ये भी हमारा रेशनल ही रहा, ठीक है, ये भी हमारा कैसा रहा, ये भी हमारा रेशनल ही रहा। तो क्लोजर प्रॉपर्टी जो होता है वो हमारा एडिशन, सब्ट्रैक्शन, डिवीजन चारों के लिए अप्लाई होता है। तो अगर कहीं क्वेश्चन में आ जाए कि क्लोजर प्रॉपर्टी किस किस लिए अप्लीकेबल है, सिर्फ ओनली एडिशन के लिए, ओनली डिवीजन के लिए या ओनली सब्ट्रैक्शन के लिए, तो इस टाइप का क्वेश्चन अगर टफ बनाने का कोशिश करे तो ये चीज़ बना सकता है, ठीक है। तो क्लोजर प्रॉपर्टी समझ में आ गया। अब नेक्स्ट प्रॉपर्टी हम लोग देखेंगे कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी किसको, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी किसको कहते हैं बच्चे, ठीक है। अब कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी जो होता है, इस कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी में हम लोग क्या देखते हैं कि अगर a plus B है और चाहे b plus a, तो चाहे तुम रेशनल नंबर, दो रेशनल नंबर लो, उसको ऐसे लिखो या पलट के ऐड करो, तो क्या LHS बराबर RHS आता है कि नहीं आता है, ये हमारा कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी कहता है। तो इसको भी हम लोग, इस वाले मेथड को भी हम लोग चारों तरीके से करके देखेंगे, ठीक है। एक बार एडिशन में करके देखेंगे कि ये अप्लीकेबल है कि नहीं, LHS बराबर RHS, एक बार सब्ट्रैक्शन में करके देखेंगे कि LHS बराबर RHS applicable है कि नहीं, एक बार मल्टीप्लाई करके देखेंगे, एक बार डिवाइड करके देखेंगे। तो चारों तरीके से हम लोग कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी को हम लोग ये चीज़ करके देखेंगे बच्चे। तो अगर हम लोग सबसे पहले किस में करें, सबसे पहले हम लोग एडिशन में करें, ठीक है। एडिशन में अगर हम लोग चेक करें किसका, ये हम लोग कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी को, तो कोई दो रेशनल नंबर ले लेते हैं, जैसे 3/2 ले लिए प्लस का 5/2 कर लिए, ये LHS हो गया। RHS में क्या करेंगे, 5/2 ले लेंगे प्लस का 3/2 लेंगे। देखो a plus B या b plus ए। अब यहाँ से देखते हैं कि LHS बराबर RHS हमारा आता है कि नहीं बच्चे। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो न्यूमरेटर तो हमारा सेम है, तो इधर तो 2 ही आ जाएगा, ऊपर आ जाएगा 8, और नीचे जब सॉल्व करोगे तो नीचे तो 2 आ जाएगा 8, तो 8/2 मतलब क्या आ रहा है, LHS बराबर क्या आ जा रहा है, RHS आ रहा है। तो इससे क्या पता चला, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी हमारा एडिशन के लिए एप्लीकेबल है, एडिशन से हमारा सेटिस्फाई हो रहा है। अगर हम लोग सब्ट्रैक्ट करके देखें इसी प्रॉपर्टीज को, ठीक है, क्या देखें, सब्ट्रैक्ट करके देखें, इसी कम्यूटेटिव प्रॉपर्टीज को सब्ट्रैक्ट करके देखें, तो सब्ट्रैक्ट करने के लिए मान के चलिए 3/2 एक ले लिया, माइनस का 5/2 कर लिया LHS में, मतलब एक रेशनल नंबर दूसरे रेशनल नंबर से घटा दिया। उसके बाद 5/2 पलट दिया, माइनस का 3/2 कर लिया। अब यहाँ तो सिंपल सा 2 हो जाएगा क्योंकि न्यूमरेटर हमारा सेम है, और 3 में से कितना जाएगा, माइनस का 5 जाएगा, और इधर भी हमारा 2 हो जाएगा, और 5 में से कितना जाएगा, माइनस का 3 जाएगा। तो यहाँ पे देखो यहाँ क्या आ रहा है, जब इसको सॉल्व करोगे तो ये तो आ जाएगा माइनस का 2/2, इसको सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा 2/2, एक तरफ आ जाएगा -1 और एक तरफ आ जाएगा कितना, 1 आ जाएगा। तो क्या -1 और 1 हमारा बराबर होता है, नहीं होता है। तो ये याद रखना कि जो हमारा कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी है ये सब्ट्रैक्शन के लिए क्या है, सब्ट्रैक्शन को हमारा फॉलो नहीं करता है, not follow लिख देते हैं यहाँ पे, ठीक है बच्चे। ये हमारा not follow मतलब कि ये हमारा कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी जो होता है सब्ट्रैक्शन के लिए फॉलो नहीं करता है। यहाँ आपको दिख रहा होगा ये चीज़, ठीक है, -1 is not equal to 1, ये चीज़ यहाँ तक क्लियर है। चलिए हम लोग आगे बढ़ेंगे, थोड़ा सा पानी पी लेते हैं। ये चीज़ समझ में आया। अब देखो मल्टीप्लिकेशन में अगर देखें, इसी कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी को अगर मल्टीप्लिकेशन में देखें तो मल्टीप्लिकेशन के लिए मान के चलिए दो रेशनल नंबर ले लिया मैंने, 3/2 ले लिया और 5/2 ले लिया। उसके बाद 5/2 लिखेंगे और मल्टीप्लाई कर देंगे 3/2 से पलट करके। अब देखो यहाँ से सॉल्व करोगे तो ये तो कितना हो जाएगा, ऊपर तो 15 हो जाएगा, नीचे 4 हो जाएगा, ऊपर 15 हो जाएगा, नीचे 4 हो जाएगा। तो यहाँ पे ये फॉलो कर रहा है, ठीक है, मल्टीप्लिकेशन में ये हमारा कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी फॉलो कर रहा है। अगर डिवाइड करके देखो बच्चे, ठीक है, अगर डिवाइड करके देखो कि डिवाइड होता है कि नहीं, 3/2 है, एक रेशनल नंबर लिया, 5/2 से डिवाइड किया, दूसरा 5/2 लिया, डिवाइड किया किससे, 3/2 से। हम एक तरीका बताए थे कि अगर डिवाइड करना रहे तो 3/2 पलट दो, क्या हो जाएगा, 2/5 हो जाएगा, ये कट जाएगा, ठीक है, 2 से 2, इधर क्या आ जाएगा, इधर 3/5 आ गया, ठीक है बच्चे। अब उधर देख लेते हैं, ठीक है, इधर देख लेते हैं, 5/2 है, इसको पलटोगे तो 2 बाई क्या आ जाएगा, 3 आ जाएगा, ये कट के आ जाएगा 5/3। तो क्या 3/5 और 5/3 बराबर होता है, नहीं होता है, not equal to. तो ये कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी जो है ये डिवाइड के लिए, ठीक है, ये हमारा किसके लिए था, ये हमारा मल्टीप्लिकेशन के लिए था, ये हमारा मल्टीप्लिकेशन के लिए था और ये डिवीजन के लिए था, ठीक है। तो डिवीजन में हमारा फॉलो नहीं करता है, ठीक है। डिवीजन में क्या किया, डिवीजन में हमारा फॉलो नहीं किया, ठीक है बच्चे। डिवीजन में क्या किया, फॉलो नहीं किया, not follow, ये डिवीजन में हमारा फॉलो नहीं किया कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। तो हम लोग अभी प्रॉपर्टीज को देख रहे हैं, ठीक है। उसके बाद जितने भी रेशनल नंबर से आए हुए क्वेश्चंस हैं, ठीक है, इस चैप्टर को सारे कंसेप्ट को पढ़ लेंगे। उसके बाद 2006 से लेकर के 2019 तक के बीच में जितने भी चैप्टर से क्वेश्चन आए उसको सॉल्व करेंगे हम लोग, ठीक है। तो ये हमारा डिवीजन को क्या करता है, फॉलो नहीं करता है कम्यूटेटिव, और ये हमारा इसको फॉलो करता है बच्चे, ठीक है, मल्टीप्लिकेशन को फॉलो करता है। आइए देखते हैं नेक्स्ट हमारा है एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। कौन सा प्रॉपर्टी है, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। ये सारे प्रॉपर्टीज आप लोगों ने क्लास 7th में भी पढ़ा होगा बच्चे, ठीक है। सब प्रॉपर्टीज हमारा class 7th में भी पढ़ा होगा आप लोगों ने। जैसे क्या है, a plus B है एसोसिएटिव में, प्लस का c है, is equal to a plus b plus का c। इस फॉर्मेट पे अगर हम लोग कोई भी नंबर्स जो हमारे रेशनल नंबर्स है उसको लिखें तो क्या ये सेटिस्फाई करता है कि नहीं करता है, इस चीज़ को हम लोग चेक करेंगे। पहले अगर एडिशन में चेक करें, हम किसमें करें, एडिशन में चेक करें। पहले अगर एडिशन में चेक करें तो जैसे ये होता है 3/5 प्लस का 5/2, ठीक है, दोनों a plus B को ऐड कर लिया, प्लस c मतलब 7/2 ऐड कर लिया। दूसरा है 3/2 प्लस का 5/2 प्लस का 7/2। जब देख लेते हैं यहाँ पे कि दोनों हमारा सेटिस्फाई करता है कि नहीं। इसको सिंपल सा ऐड करोगे तो ये तो हो जाएगा 8/2 plus 7/2 is equal to, इधर ऐड करोगे तो 3/2 और प्लस 8/2 ये हो जाएगा बच्चे। और यहाँ से 2 2 सेम है तो हमारा 8 7 15/2 ऊपर हो जाएगा और इधर हो जाएगा 15/2। न्यूमरेटर सेम है तो डायरेक्ट हम ऐड कर रहे हैं। तो ये हमारा LHS बराबर RHS हो गया बच्चे, LHS बराबर RHS हो गया। किसमें हो गया, एडिशन में हो गया LHS बराबर RHS। अगर हम लोग सब्ट्रैक्शन में देखें बच्चे, ठीक है, इसी प्रॉपर्टी को अगर हम लोग सब्ट्रैक्शन में देखें तो सब्ट्रैक्शन में हम लोग एक बार घटा के देख लेंगे। क्या करेंगे, एक बार घटा के देख लेंगे। जैसे क्या हो जाएगा सब्ट्रैक्शन में 3/2 है माइनस का 5/2 है और माइनस का 7/2, इसको ब्रैकेट में कर लेते हैं, ठीक है, इसको ब्रैकेट में कर लेते हैं। इधर क्या हो जाएगा 3/2 हो जाएगा और माइनस का इधर क्या हो जाएगा 5/2 माइनस का 7/2। जब इसको आप LHS बराबर RHS करेंगे तो सिंपल सा इधर कितना आ जाएगा -2/2 और -7/2। इसको सॉल्व करोगे तो सॉल्व करके देख लेना, हम फास्ट कर रहे हैं तो ये मत समझना। 3/2 और प्लस का आ जाएगा 2/2। जब इसको सॉल्व करोगे बच्चे तो एक तरफ आ जाएगा मेरा 9 माइनस का 2 और एक तरफ आ जाएगा 5/2। तो ये हमारा not equal है। तो ये सब्ट्रैक्शन में जो होता है not follow, ये हमारा एसोसिएटिव प्रॉपर्टी जो है सब्ट्रैक्शन में हमारा फॉलो नहीं करता है, सब्ट्रैक्शन में फॉलो नहीं करता है बच्चे।
ठीक है, ये चीज़ याद रखिएगा। एसोसिएटिव प्रॉपर्टी एडिशन के लिए एप्लीकेबल है, सब्ट्रैक्शन के लिए एप्लीकेबल नहीं है। कौन किसके लिए एप्लीकेबल है, कौन किसके लिए एप्लीकेबल नहीं है, ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। हम आपको एक एक प्रॉपर्टी पे एग्जाम्पल करके दिखा रहे हैं, ठीक है बच्चे। आइए स्टार्ट करते हैं। दूसरा जो हमारा प्रॉपर्टी है कौन सा है, मल्टीप्लीकेशन में कर लो। इसी में अगर मान के चलो मल्टीप्लीकेशन में कर लो, या एडिशन सब्ट्रैक्शन कर लिया, मल्टीप्लीकेशन में कर लो, चेक कर लेना मल्टीप्लीकेशन पे। जैसे क्या है कि अगर हम लोग तीसरा देखें मल्टीप्लीकेशन के लिए, ठीक है, मल्टीप्लीकेशन के लिए देखें, एक मिनट, मल्टीप्लीकेशन के लिए देखें तो अगर दो रेशनल नंबर ले लिए, 3/2 को मल्टीप्लाई कर दिए 5/2, उसके बाद करना क्या है 7/2 को मल्टीप्लाई करना है, उसके बाद क्या है 3/2 है, मल्टीप्लाई करना है किसके साथ, 5/2 के साथ, उसके बाद 7/2 के साथ। जैसे अभी हम लोग क्या करके दिखाए थे यहाँ पे, यही ना तो दिखाए थे a plus b plus c। अब एक बार प्लस पे चेक किए, एक बार सब्ट्रैक्ट करके चेक किए, इसी प्रॉपर्टीज को एक बार हम लोग मल्टीप्लाई करके चेक कर रहे हैं। जब मल्टीप्लाई करके चेक करोगे तो इसको इसको मल्टीप्लाई करोगे तो ये कितना हो जाएगा भाई, 15 बाई कितना हो जाएगा 4 हो जाएगा, और इनटू में हो जाएगा 7/2। इधर करोगे तो ये 3/2 है और इसको मल्टीप्लाई करोगे तो ये कितना हो जाएगा 35/4 हो जाएगा। और जब इधर से मल्टीप्लाई करोगे तो ये भी हमारा 105/8 आ जाएगा, इधर से मल्टीप्लाई करोगे तो ये भी हमारा 105/8 आ जाएगा। तो यहाँ पे LHS बराबर RHS हो गया बच्चे, क्या हो गया, LHS बराबर RHS हो गया। तो मल्टीप्लाई के लिए सेटिस्फाई है। डिवाइड करके आप लोग चेक कर लेना, हम बता देते हैं कि डिवाइड के लिए जो होगा लिख देते हैं यहाँ पे, ठीक है, डिवाइड के लिए जो होगा वो हमारा not follow होगा, ठीक है, इक्वल नहीं होगा, ये चीज़ लिख देता है, इसको आप लोग चेक कर लीजिएगा डिवाइड के लिए। तो ये एसोसिएटिव प्रॉपर्टी हमारा डिवाइड के लिए फॉलो नहीं करेगा, इसको आप लोग कर लेंगे HW में, इसको अच्छे से आप लोग तैयार कर लेंगे बच्चे, ठीक है, नहीं तो लंबा क्लास हो जाएगा, एक एक चीज़ करके दिखाएंगे तो ये हो जाएगा एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। अब ये लास्ट है हमारा डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी कि डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी किसको कहते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है। इसको ना तो हम लोग एडिशन से करते हैं, इसको ना तो सब्ट्रैक्शन से, इसको ना तो डिवीजन से, किसी भी चीज़ से नहीं। सिंपल सा है ये हम लिख देते हैं यहाँ पे। ये होता क्या है, जैसे a into b plus c और is equal to a into b और प्लस का a into c। समझ में आ रहा है कि ब्रैकेट के बाहर अगर कोई चीज़ होता है तो हम लोग दोनों से मल्टीप्लाई करते हैं, एक बार इसके साथ मल्टीप्लाई करते हैं, एक बार इसके साथ मल्टीप्लाई करते हैं। वही चीज़ किए हैं कि ए का मल्टीप्लिकेशन एक बार ए बी के साथ, ए का मल्टीप्लिकेशन एक बार सी के साथ, ठीक है। तो इसको देखते हैं हम लोग ये हमारा फॉलो करता है कि नहीं कोई भी रेशनल नंबर लेकर के। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे से लो तो जैसे 3/2 एक रेशनल नंबर है और 5 बाई क्या है 4 और प्लस का ले लेते हैं 7/8 एक रेशनल नंबर है, ठीक है, ये है। इधर क्या हो जाएगा, इधर एक बार इसके साथ हो जाएगा, जैसे 3/2 का मल्टीप्लाई हो जाएगा 5/4 के साथ और प्लस में हो जाएगा किसके साथ, एक बार 3/2 का मल्टीप्लाई हो जाएगा किसके साथ, 7/8 के साथ, ये हो जाएगा भाई। अब जब इसको सॉल्व करोगे तुम तो यहाँ से इसको सॉल्व करने के बाद जैसे 3/2 तो यहाँ ऐसे ही एज it is आएगा। उसके बाद इसको सॉल्व करोगे तो एलसीएम लेकर के सॉल्व करोगे तो ये 10 + 7 हो जाएगा। इसको सॉल्व करोगे यहाँ से तो ये हो जाएगा 8 और ये हो जाएगा 15 मल्टीप्लाई करने पे। प्लस इसको सॉल्व करोगे तो ये 7 और 3 को मल्टीप्लाई करोगे तो 21 हो जाएगा और ये हो जाएगा 16, ठीक है। अब यहाँ से इसको सॉल्व करना है, मल्टीप्लाई करना है, तो ये 3/2 और मल्टीप्लाई में क्या हो जाएगा 17/8 हो जाएगा, 10 7 17। उसके बाद ये इसको जब सॉल्व करोगे तो एलसीएम लेकर के 16 हो जाएगा और ऊपर सॉल्व करोगे तो आ जाएगा 51, और इन दोनों को भी मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ से भी आ जाएगा मेरा 51 और 16, और ये भी आ जाएगा 51 अपॉन 16। तो ये हमारा LHS बराबर RHS होता है। तो ये हमारा कौन सा प्रॉपर्टी है, ये हमारा डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी है बच्चे। कौन सा प्रॉपर्टी है, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी है, ये चीज़ होता है हमारा, ठीक है। ये बाकी सेटिस्फाई सब्ट्रैक्शन के लिए इसके लिए होता है, सब्ट्रैक्शन के लिए होता है ये चीज़, अब बाकी के लिए नहीं होता है। इसको आप लोग देख लेना इसको अच्छे से, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। तो ये सारे हमारे रेशनल नंबर्स के प्रॉपर्टीज थे। इस पे अगर बेस्ड क्वेश्चन आएगा तो इस लेंदी फॉर्म से तो नहीं, हम तो सिंपली सॉल्व करके आए कर लेंगे वहाँ पे एमसीक्यू के फॉर्मेट में, वो क्वेश्चन करके हम दिखाएंगे आप सभी को, ठीक है, किस टाइप के क्वेश्चन हमारे आते हैं। तो ये समझ में आया, ये सब हमारे प्रॉपर्टीज है। आइए अब नेक्स्ट लेक्चर, नेक्स्ट टॉपिक हम लोग देखते हैं। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट टॉपिक को देखेंगे। नेक्स्ट टॉपिक है बच्चे हमारा एडिटिव इनवर्स, ठीक है। क्या है बच्चे एडिटिव इनवर्स? एडिटिव इनवर्स किसको कहते हैं? देखो एडिटिव इनवर्स मतलब क्या है, मतलब साइन का चेंज करते हैं इसमें और कुछ नहीं है, ठीक है। साइन का चेंज करते हैं एडिटिव इनवर्स में, सिंपली हम लोग साइन चेंज करते हैं। अगर कहीं पे लिखा हुआ है कितना 3/17 लिखा हुआ है तो ये क्या हो जाएगा, माइनस का 3/17। ये एडिटिव इनवर्स है किसी भी नंबर का। नाम खाली है दर्शन छोटे, सुने हो ना, नाम बड़े दर्शन छोटे, तो ये एडिटिव इनवर्स है, बस आपको अपोजिट साइन लगा देना है। तो कहीं पे नेगेटिव है तो उसका पॉजिटिव हो जाएगा। मान के चलो कहीं पे रेशनल नंबर 4/11 हमारा नेगेटिव में दिया है तो हम पॉजिटिव का 4/11 लिख देते हैं। अब पॉजिटिव नहीं भी लिखेंगे, खाली हटा देंगे तो ये पॉजिटिव का 4/11 हो जाएगा। तो एडिटिव इनवर्स मतलब क्या होता है बच्चे? एडिटिव इनवर्स हमारा होता है सिर्फ साइन को हम लोग चेंज कर देते हैं। बहुत सा एग्जांपल ले लो, जैसे -5 लिखा है, इसका एडिटिव इनवर्स लिखना है तो ये कितना हो जाएगा, 5 हो जाएगा, सिंपल सा, ठीक है। अगर हमारा 7/8 है तो ये कितना हो जाएगा, 7/8 ऐसे हो जाएगा। प्लस का अगर हमारा, अगर माइनस का है तो अगर प्लस का कहीं पे भी हमारा 7 दिया हुआ है तो ये माइनस का 7 हो जाएगा एडिटिव इनवर्स, ठीक है बच्चे। तो इसमें हम लोग साइन को चेंज करते हैं, सिंपली हम लोग जस्ट अपोजिट लिखते हैं, ये चीज़ याद रखना, डायरेक्ट क्वेश्चन आता है इससे। उसके बाद है मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स किसको कहते हैं? मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स मतलब होता है रेसिप्रोकल, ठीक है। क्या होता है? रेसिप्रोकल होता है।
मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, तो नाम बदल करके आ जाता है मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, मतलब जस्ट उसका रेसिप्रोकल करना है। जैसे 3/17 लिखा है तो इसका रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा भाई, 3/17 लिखा है तो इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा कितना, 17/3 हो जाएगा। यहाँ पे ये मत समझ लेना ये बराबर है, ठीक है, ये बराबर नहीं है बच्चे, इक्वल नहीं है, ये एडिटिव इनवर्स निकाल रहे हैं, ठीक है, ये एडिटिव इनवर्स निकाल रहे हैं। 3/17 का एडिटिव इनवर्स इतना होता है। उसी तरह ठीक इसी तरह से 3/17 यहाँ है और इसका हम लोग 3/17 है तो 17/3 हमारा क्या हो जाएगा, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, जिसको हम लोग रेसिप्रोकल बोलते हैं। 9 बाई अगर 7 लिखा हुआ है, इसका हम लोग मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स निकालेंगे तो ये कितना हो जाएगा, 7/9 हो जाएगा। और एग्जाम्पल ले लेते हैं, अगर 3/4 लिखा है, इसका हम लोग मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स बोलिए या रेसिप्रोकल भी लिए तो 4/3 हो जाएगा। कहीं पे -4/11 लिखा हुआ है तो इसका हो जाएगा कितना, 11 बाई माइनस का 4, माइनस का 4 हम लोग चाहे ऊपर लिख लो या चाहे निकले नीचे लिख लो। तो ये इस तरह से हम लोग मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स को सॉल्व करते हैं बच्चे, ठीक है। तो ये चीज़ हमारा होता है मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, मतलब सिंपल सा है रेसिप्रोकल। आइए देखते हैं कि find rational number between any two rational number. अगर मान के चलिए कहीं पे आपको दो रेशनल नंबर दिया हुआ है और उसके बीच का रेशनल नंबर निकालने के लिए बोले तो उस समय आप क्या करेंगे बच्चे, ठीक है। कहीं पे आपको दो रेशनल नंबर दिया हुआ है और उसके बीच का रेशनल नंबर निकालना है। जैसे मान के चलिए एक रेशनल नंबर हमारा 2 दे दिया जिसको हम लोग 2/1 लिखते हैं, और एक रेशनल नंबर हमारा 4 दे दिया जिसको हम लोग 4/1 लिखते हैं। इसके बीच का अगर हमको रेशनल नंबर निकालना है तो 2 और 4 के बीच में क्या आता है, 3 भी तो आता है, तो 3/1 एक रेशनल नंबर हो गया। तो आखिर ये रेशनल नंबर आप निकालिएगा कैसे, ये रेशनल नंबर निकालिएगा कैसे, ये तरीका हमको सीखना है। तो तरीका ये है बच्चे, ठीक है, तरीका ये है कि अगर आपको 0 से लेकर के 1 के बीच का रेशनल नंबर निकालने के लिए बोल दे, क्या बोले कि 0 से लेकर के 1 के बीच का रेशनल नंबर निकालो, तो 0/1 तो ये रेशनल नंबर हो सकता है, ठीक है, ये रेशनल नंबर हमारा हो सकता है 0/1। अगर वही 1/0 अगर बोल दें तो ये हमारा रेशनल नंबर नहीं होगा, क्योंकि ये क्यू हमारा क्या हो रहा है, क्यू हमारा 0 हो जा रहा है, ठीक है, ये हमारा रेशनल नंबर नहीं होगा। तो ये चीज़ याद रखना बच्चे। तो अगर 0 से लेकर के 1 के बीच का रेशनल नंबर निकालना है तो आपको कुछ नहीं करना है, ये तो 0/1 1 हो गया, ये 1/1 1 हो गया। आपको सिंपली क्या करना है, एक बड़े नंबर से इसको क्या कर दीजिए, डिवाइड कर दीजिए, मल्टीप्लाई कर दीजिए। मान के चलिए इसको 10 से मल्टीप्लाई करेंगे और ऊपर भी 10 से मल्टीप्लाई करेंगे, और यहाँ भी हम लोग 10 से मल्टीप्लाई करेंगे और ऊपर भी 10 से मल्टीप्लाई करेंगे, तो ये क्या हो जाएगा, 0/10 हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा, 0/10 हो जाएगा, और इधर क्या हो जाएगा, 10/10 हो जाएगा। तो हम लोग लिख सकते हैं ना 1/10, 2/10, ठीक है, 3/10, 4/10, 5/10, इस तरह से लिखते लिखते 10/10, तो इतना नंबर हम लोग लिख सकते हैं। एक तरीका तो ये है, इस तरीके से आप क्या करेंगे, एक दूसरे बीच का रेशनल नंबर आप निकाल सकते हैं। दूसरा तरीका ये है बच्चे, डिनोमिनेटर सेम करके, ठीक है। दूसरा तरीका क्या है, डिनोमिनेटर सेम करके। अब मान के चलिए अगर कहीं पे 2/3 रेशनल नंबर दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, 2/3 रेशनल नंबर दिया हुआ है, और दूसरा दिया हुआ है 5/6 दिया हुआ है। बोल रहा है इसके इसके बीच का रेशनल नंबर निकालिए कितना होगा, या 3 रेशनल नंबर निकालिए या 4 रेशनल नंबर निकालिए। तो आप क्या कीजिए, आप डिनोमिनेटर को सेम कर दीजिए। अब मान के चलिए 5/6 है और 3/6 है, तो अगर एलसीएम लोगे तो इसका क्या आ जाएगा, 6 ही एलसीएम आएगा। तो 6 बनाने के लिए तो ये तो पहले से 6 है तो 1 से मल्टीप्लाई कर देंगे। ये अगर 6 हमको बनाना है तो 2 से मल्टीप्लाई करेंगे और इसको 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, तो ये कितना हो जाएगा, 4/6 हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा, 5/6 हो जाएगा। इसके इसके बीच का हमको रेशनल नंबर निकालना है, इसके इसके बीच का हमको रेशनल नंबर निकालना है। बोलिएगा सर 4/6 और 5/6 में तो 4 और 5 लगातार आ रहा है, उसके बीच का रेशनल नंबर हम लोग कैसे निकालेंगे। तो अब क्या करो, इसको तुम किसी बड़े नंबर से मल्टीप्लाई कर दो। अब मान के चलो इसको क्या करो, मल्टीप्लाई कर दो, 20 से मल्टीप्लाई कर दो, और ऊपर वाले को भी 20 से मल्टीप्लाई कर दो, नीचे वाले को भी 20 से मल्टीप्लाई कर दो, और इसको भी ऊपर से मल्टीप्लाई कर दो। तो ये कितना आ जाएगा, 20 चौके 80। ये वाला हमारा कितना कन्वर्ट हो जाएगा, इधर लिखते हैं बच्चे, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं ऊपर में 80 लिख सकते हैं, नीचे में कितना लिख सकते हैं, 6 दूनी 12, 120 लिख सकते हैं। और इधर कितना लिख सकते हैं, 5 दूनी 10, इसको लिख सकते हैं हम लोग 100 लिख सकते हैं, इसको कितना लिख सकते हैं, 6 दूनी 12, 120, इसको भी लिख सकते हैं। अब 80 से लेकर के 100 तक के बीच का रेशनल नंबर तुमको लिखना है, तो 81/120, 82/120 लिख सकते हैं ना, 81/120, इसके इसके बीच का अगर हमको लिखना पड़ेगा तो ये कितना हो जाएगा, 81/120। पहला रेशनल नंबर क्या लिख सकते हैं, 81/120, 82/120, 83/120, इसी तरह से लिखते लिखते हम लोग 100 तक पहुंच जाएंगे, 83/120। तो इस तरह से लेकर के हम लोग 100 तक पहुंच जाएंगे। तो ये तरीका है, दो तरीका बता दिए, यहीं से आपको बताते आ रहे हैं, ठीक है। पहला तरीका तो ये बताया मैंने, दूसरा ये बनाया, ठीक है, बताया। अगर तीसरा तरीका आपको बताया रेशनल नंबर निकालने का, ठीक है बच्चे, अगर तीसरा तरीका निकालना है रेशनल नंबर का, तो मान के चलिए कि दो रेशनल नंबर दे दे, जैसे क्या दे दे, जैसे एक आपको दे दे 2/3 दे दे, ठीक है, और क्या दे दे 5/6 दे दे। बोले कि आपको इसके बीच का एक रेशनल नंबर निकाल के दिखाइए। तो आपको कुछ नहीं करना है, इसको मान लेना है ए, क्या है ये फॉर्मूला लिख देते हैं, ठीक है। इसके बीच का अगर एक रेशनल नंबर निकालना रहे ना, तो फर्स्ट रेशनल नंबर निकालने का तरीका ये है, ठीक है। फर्स्ट रेशनल नंबर निकालने का तरीका क्या है, ए प्लस, एक मिनट, निकालने का तरीका क्या है, निकालने का तरीका थोड़ा सा मिट नहीं रहा, इसको देख लेते हैं, चलो कोई बात नहीं। तरीका ये है, इसको अगर देखा जाए, ठीक है, अब मिटा, क्या तरीका है भाई, 1/2 a plus b, ये फॉर्मूला है। इस फॉर्मूला से आप एक रेशनल नंबर निकाल सकते हैं तुरंत बीच का, ठीक है, इस फॉर्मूला से निकाल सकते हैं। अदरवाइज एक अगर पूछे तो डायरेक्ट आपको ये करना है। यहाँ पे ए और बी क्या है, ए और बी यही है, इसको आप ए मान लीजिए, इसको आप क्या मान लीजिए, बी मान लीजिए। तो अगर फर्स्ट रेशनल नंबर निकालना है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, 1/2 a plus b, ठीक है, ये पता है और a और b हमको पता है, तो 1/2 क्या हो जाएगा, 2/3 और प्लस का 5/6। इसको ऐड करके 2 से मल्टीप्लाई कर दीजिए आप, 1/2 से आपका रेशनल नंबर निकल जाएगा, ठीक है। 1/2 इसको आप सॉल्व करोगे तो क्या हो जाएगा, 6 LCM हो जाएगा, और इसको सॉल्व करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ से 3 2 जा 6, 2 आ रहा है, 2 2 जा 4, 4 प्लस का 5 ये हो जाएगा। यहाँ से सॉल्व करेंगे 1/2, इसको सॉल्व करेंगे तो 5 4 9/6, इसको सॉल्व कर लीजिए 1/2 और 9/6। जब इसको आप सॉल्व कीजिए तो कितना आ जाएगा, 9/12, 9/12 इसके इसके बीच का एक रेशनल नंबर निकल गया। तो ये एक तरीका है, ये भी एक तरीका है रेशनल नंबर निकालने का। तो दो रेशनल नंबर निकालने के, दो रेशनल नंबर के बीच का रेशनल नंबर निकालने का बहुत तरीका मैंने आपको सिखा दिया। अब आप पे डिपेंड करता है कि आपको कौन सा तरीका अच्छा लगा और आप उस तरीके से उसको सॉल्व कर सकते हैं बच्चे, ठीक है। हमें नहीं लगता है यहाँ पे इस जगह तक आपको कोई भी दिक्कत हुआ होगा। तो यहाँ पे हमारे जितने भी कंसेप्ट थे रेशनल नंबर से रिलेटेड, जो भी हमारे सिलेबस में है, वो सभी कंसेप्ट को हम लोग देख लिए। अब क्या करेंगे बच्चे, अब हम वो चीज़ करेंगे जो भी हमारे प्रीवियस ईयर में 2006 से लेकर के 2019 तक पेपर में जितने भी सवाल बने हैं इस चैप्टर से, वो सारे सवाल को एक एक बार हम लोग बनाते चलेंगे और आपको अंदाज़ा लग जाएगा जो चीज़ पढ़ाए हैं उसी से पूछा जाता है, ठीक है बच्चे। चलिए भाई आइए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट सवाल जो है ये है आपके सामने, यहाँ पे देख लेते हैं, एक मिनट थोड़ा सा कलर चेंज कर लेते हैं। The product of two rational number is 28। क्या दिया हुआ है, दो रेशनल नंबर का प्रोडक्ट हमारा 28/81 दिया हुआ है। If one of them is 2 upon -2/3 then the other. कह क्या रहा है, प्रोडक्ट मतलब होता है मल्टीप्लाई, ये याद रखना। क्या होता है प्रोडक्ट, अगर पूछे तो इसका मतलब होता है मल्टीप्लाई, ठीक है। अब दो रेशनल नंबर बोल रहा है कि प्रोडक्ट इतना दिया है, तो जो रेशनल नंबर हमको पता नहीं है तो उसको या तो p by q मान लीजिए या कोई भी a by b मान लीजिए, लेट कर लीजिए। तो यहाँ पे हमको कोई भी पसंद नहीं आ रहा है, तो चाहे आपको जो भी पसंद आए, तो a by b मान लिया मैंने, ठीक है। जो हमको जो नहीं पता है कि वो कौन सा नंबर है उसको मैंने a by b मान लिया। अब क्या बोल रहा है कि एक पता है आपको कितना है, -2/3 है, तो इन्हीं दोनों का प्रोडक्ट करना है। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन अगर हम बात करें तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा a by b का मल्टीप्लाई किसके साथ करेंगे, -2/3 के साथ करेंगे। उसके बाद जो रिजल्ट आया कितना आया, -28/81 आया है। अब a by b निकालना है, ये मल्टीप्लाई में है, इसको इधर लेके आओगे तो अगर a by b निकालना है, इक्वेशन के एक तरफ अगर हमारा 28/81 है और दूसरे तरफ जाता है वो चीज़, तो ये डिवाइड में चला जाएगा, तो -2/3 हो जाएगा, नीचे से जाएगा ये a by b हो जाएगा और नीचे से 28/81 हो जाएगा बच्चे, और नीचे से जा करके ये पलट जाएगा, ये हो जाएगा 3 बाई क्या हो जाएगा 3 बाई माइनस का 2 हो जाएगा। अब काट लीजिए, रिड्यूस कर लीजिए, ये 2 से कट जाएगा 14 बार में, माइनस माइनस कट गया, ये 3 से कितने बार में कट जाएगा, 3 से 27 बार में कट जाएगा। तो रिजल्ट क्या आ जाएगा, ए बाई बी आपका आ जाएगा 14/27, जो कि ऑप्शन नंबर कौन सा है, जो ऑप्शन नंबर हमारा सी है, 14/27। सिंपल सा क्वेश्चन था, ठीक है। हम आपको बना के बता रहे हैं, इस वजह से समय लग रहा है। तो 2 नंबर का प्रोडक्ट दिया था, एक पता नहीं था दूसरे को, तो मल्टीप्लाई, ये हमारे प्रॉपर्टीज पे ही तो काम कर रहा है, a into b is equal to b into c, divided में जा करके उधर से मल्टीप्लाई में दिया था, दूसरे तरफ लेके जाना, प्रोडक्ट में दिया है। दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, If the sum of the three rational number is -61/15 then the sum of the additive inverse। देख लो एडिटिव इनवर्स है, और एडिटिव इनवर्स का क्या बताए थे बच्चे कि साइन हम लोग क्या करते हैं, साइन चेंज कर देते हैं, साइन हम लोग अपोजिट कर देते हैं। तो ये 2017-18 में सवाल बनाया बच्चे, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, जस्ट उल्टा 61/15 पॉजिटिव में, तो 61/15 पॉजिटिव में कौन सा ऑप्शन है, 61/15 हमारा ऑप्शन है, option number A, option number A हो जाएगा 61/15। ये हमारा 2017-18 में सवाल बना था, तो इतना सिंपल सा सवाल है। ये देख लो क्वेश्चन नंबर हमारा third, which of the following statement is false। अब देखो whole number is closure under the addition. अब देख लो closure under addition, whole number is closure under multiplication, ये हमारा क्लोजर प्रॉपर्टी वाला है, ठीक है। और होल नंबर का कैटेगरी पूछ रहा है, तो आपको क्लोजर प्रॉपर्टी का टेबल आपके बुक में दिया होगा, उसको आप लोग याद कर लीजिएगा एक बार, ठीक है। क्लोजर प्रॉपर्टी वाला टेबल आपको बुक में जरूर मिलेगा। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा जो है फॉल्स स्टेटमेंट जो है, फॉल्स स्टेटमेंट 3 का जो बच्चे है, 3 का फॉल्स स्टेटमेंट सी है, whole numbers are close under the division, close under the division, whole number हमारा डिवीजन के अंदर आता है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हमारा सी हो जाएगा, ठीक है। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, सी हो जाएगा। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर हमारा 4, ये रहा मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स ऑफ -1। अब -1 का रिसिप्रोकल बोल रहा है, तो -1 का रिसिप्रोकल -1 होगा। जैसे मान के चलो हम क्या बताए थे रिसिप्रोकल निकालने का तरीका, जैसे -1 है और इसका रिसिप्रोकल मतलब 1 अपॉन -1 है, इसको लिखोगे क्या, -1 ना लिखोगे, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हमारा बी हो जाएगा भाई। -1 का -1 ही रिसिप्रोकल होता है। बहुत अच्छा है क्वेश्चन ये, ठीक है। दूसरा ये है the value of 3 minus minus 4। अब ये चीज़ बता देते हैं बच्चे, ये तो सिंपल सा कैलकुलेशन है, इसमें कुछ नहीं करना है। क्या करना है यहाँ पे, जैसे 3 दिया हुआ है, ये माइनस है और ये माइनस का 4 है, ये माइनस माइनस क्या आ जाएगा, प्लस हो जाएगा, प्लस का 4 क्या आ जाएगा, 7 आ जाएगा। तो आंसर नंबर क्या आ जाएगा, आंसर नंबर ए हो जाएगा, ठीक है, आंसर नंबर ए हो जाएगा। ये कौन सा ईयर में पूछा है, 2014-15 में क्वेश्चन पूछा है। उसके बाद देख लो the rational number between -5/7 और 3/4, इसके इसके बीच का एक रेशनल नंबर निकालना है। तो हम आपको तरीका क्या बताएं इसके इसके बीच का रेशनल नंबर निकालने का, कि जब कभी भी दो रेशनल नंबर दिया रहे तो आपको ए और बी मान लेना है। तो ए बराबर क्या हो जाएगा, -5/7 हो जाएगा, बी बराबर क्या हो जाएगा, 3/4 हो जाएगा। तरीका क्या है भाई, अगर एक रेशनल नंबर निकालना है तो हम क्या बताएं, a plus b और इंटू में 1/2। तो जोड़ लीजिए इसको, माइनस का 5/7 और प्लस का क्या आ जाएगा 3/4 और मल्टीप्लाई में कितना 1/2, चाहे इधर मल्टीप्लाई कीजिए चाहे उधर मल्टीप्लाई कीजिए, बात तो बराबर ही, ठीक है, बात तो बराबर ही है। तो इसको सॉल्व करोगे, इसको यहाँ से माइनस का 1/2 करोगे, ठीक है, मल्टीप्लाई में, तो इसका आंसर जो आ जाएगा बच्चे, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 6 का जो आंसर हो जाएगा 6 का 1/2 आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा, ठीक है। कौन सा ऑप्शन नंबर हो जाएगा, सी हो जाएगा। जब इसको तुम सॉल्व कर लोगे यहाँ से तो ये हमारा 1/2 आ जाएगा, ठीक। आइए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर हमारा 7, which rational number does not have its reciprocal. इस चार ऑप्शन में से कौन से रेशनल नंबर का हमारा रेसिप्रोकल पॉसिबल नहीं है? सारे नंबर का रेसिप्रोकल पॉसिबल है एक्सेप्ट 0, 0 को छोड़ा करके, तो वही आंसर हो जाएगा हमारा, ठीक है। 7 का क्या हो जाएगा, 7 का हमारा ए हो जाएगा, 0 का रेसिप्रोकल नहीं होता है। आइए आगे बढ़ते हैं, ये हमारा 2014-15 में पूछा है। ये हमारा है question number 8, the largest 3 digit number in which divisible by 6, 8 and 10। 6, 8 और 10 में लार्जेस्ट 3 डिजिट नंबर हमारा कौन सा होगा? या तो तुम डिविजिबिलिटी से इसको पता कर लो कि 6, 8 से कौन डिवाइड हो रहा है। तो दो तरीका है इसमें, ये है कि आपको ये दो नंबर से सब डिवाइड हो रहा होगा, सिर्फ 8 से डिवाइड कोई नहीं, 3, ये 3 नहीं हो रहा होगा, ये नहीं हो रहा होगा, ये नहीं हो रहा होगा, ये नहीं हो रहा होगा, तीनों नंबर से ये हमारा ये डिवाइड होता है 960, ठीक है। इस तरह से इसको चेक कर सकते हैं। दूसरा तरीका क्या है बच्चे, इसको दूसरा तरीका सॉल्व करने का ये है, दूसरा तरीका भी बता देते हैं। आपको क्या करना है, आपको इनका एलसीएम ले लेना है। क्या करना है, एलसीएम ले लेना है किसका, 6, 8 और 10 का एलसीएम ले लेना है। एलसीएम ले लोगे 120 आएगा। 120 से क्या करोगे, लार्जेस्ट 3 डिजिट नंबर जो हमारा ये कितना हो जाएगा 999 होता है, इसको तुम 120 से डिवाइड कर दो। यहाँ से रिमाइंडर तुम्हारा कितना आ जाएगा, रिमाइंडर तुम्हारा 39 आ जाएगा। तुमको क्या करना है, तुमको 999 में से 39 को माइनस कर दोगे, आंसर आ जाएगा तुम्हारा 960। एक तरीका तो ये है। दूसरा तरीका ये है कि आपको पहले इसी में से आपको डिवाइड से चेक करना पड़ेगा कि कौन इवन है कौन ऑड है। तो ये तो हमारा 9 9 डिवाइड होगा ही नहीं, क्योंकि इवन ऑड नंबर है ये, उसी से आप लोग चेक कर लीजिएगा। और ये दूसरा तरीका यही है, एलसीएम ले लेना है। एलसीएम लेने के बाद जो हमारा ग्रेटेस्ट 3 डिजिट नंबर है 999, उसको आपको 120 से डिवाइड करना है, जो 120 एलसीएम आया है, और रिमाइंडर आपका आ जाएगा कितना, रिमाइंडर 39 आएगा, और जो रिमाइंडर आएगा उसमें से उसको घटा देंगे तो आंसर आ जाएगा 960। ये एक तरीका है। क्वेश्चन नंबर हमारा 9 देखते हैं, the LCM of the first 7 natural number. अब फर्स्ट 7 नेचुरल नंबर हमारा कौन कौन सा, 1 है, 2 है, 3 है, 4 है, 5 है, 6 है, 7 है। इसका एलसीएम निकाल लीजिए, सिंपल सी बात है। इसका एलसीएम निकालोगे आ जाएगा 420। अब नंबर भी हमारा अजीब सा आया, इसको एलसीएम ले लोगे तो 420 आ जाएगा। तो एलसीएम तो आप लोग को आता ही निकालना, ठीक है, ये हम निकाल कर नहीं बताएंगे, एलसीएम तो आता ही निकालना, ठीक है। तो 9 का क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, सॉरी बी हो जाएगा।
अब देखो out of the following which statement is not true, इसमें कौन सा स्टेटमेंट ट्रू नहीं है। Rational number are always closer under subtraction, देखो प्रॉपर्टी से क्वेश्चन आ रहा है बच्चे, ठीक है, इसमें भी not true बोल रहा है। Rational number are always closer under addition, rational number addition is a commutative for rational number, subtraction is a commutative for rational number. तो जो जो बताए हैं जिसमें जिसमें सेटिस्फाई नहीं होता है वो चीज़ दिमाग में रखना बच्चे, ठीक है। 10 का जो होगा इसका एग्जैक्ट आंसर हमारा डी हो जाएगा, ठीक है। Subtraction is commutative for rational number, subtraction हमारा कम्यूटेटिव फॉर रेशनल नंबर का होता है। जैसे जैसे अभी हम चार प्रॉपर्टीज आपको बताए थे उसी से यह सारे क्वेश्चन बनते हैं। तो देख रहे हो जितना चीज़ पढ़ाए हैं उसी से आपका सारा क्वेश्चन कवर हो गया, ठीक है, तो उससे बाहर नहीं जाएगा। इसी टाइप के क्वेश्चन आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना है, ठीक है बच्चे। आइए देखते हैं next question 11 number, the reciprocal of zero is, zero का रेसिप्रोकल क्या होगा? अभी बताए थे कि जीरो का रेसिप्रोकल नहीं होता है तो डज not exist हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा? डज not exist हो जाएगा। आइए देखते हैं 12 number, if a by b is the rational number then its multiplicative inverse. अब देख लो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स मतलब क्या, रेसिप्रोकल होगा, तो ए बाई बी है तो बी बाई ए हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, जस्ट इसका इन्वर्स हो जाएगा, वो ये रेसिप्रोकल हो जाएगा, तो ए बाई बी का बी बाई ए हो जाएगा, ठीक है। जो पढ़ाए हैं सब उसी से आया है अभी तक। उसके बाद क्या है कि find the smallest square number that is divisible by each number is इतना। अब जाहिर सी बात है वही चीज, अब स्मॉलेस्ट दे ग्रेटेस्ट दे, तरीका आपके पास वही है। करना क्या है आपको इसमें, करना ये है बच्चे कि आपको एलसीएम ले लेना है, ठीक है। एलसीएम ले लेना है, किसका किसका ले लेना है, 8, 15 और 20 का एलसीएम ले लो। एलसीएम ले करके क्या करना है, एलसीएम ले करके उसके बाद उस नंबर से आपको स्मॉलेस्ट क्या है, smallest square number is divisible. अब जो उस एलसीएम से आपको चेक कर लेना है कि कौन सा नंबर हमारा डिवाइड हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ठीक है। तो जब एलसीएम ले लोगे यहाँ से भी तो उसका भी 120 आएगा और हमारा डिवाइड जो होगा सिर्फ यही डिवाइड होगा 120 से 3600, ठीक है। डिवाइड करके चेक कर लेना इसको यहाँ से। उसके बाद क्वेश्चन नंबर हमारा आ जाता है, कौन सा क्वेश्चन नंबर हमारा आ जाता है 14, ये रहा, p by q is a rational number. अब देख लो रूट में दे दिया भाई, ठीक है, टफ बनाने के लिए थोड़ा सा पेपर रूट में दे दिया और p का वैल्यू और इसका वैल्यू दे दिया। तो अगर ऑप्शन से चेक करें तो पहला ऑप्शन अगर हम उठाएं, पहला ऑप्शन है p by q, तो पहला ऑप्शन है p 9 और q 36, तो 9 बाई 36, 9 को रूट से बाहर निकालेंगे तो 3 हो जाएगा, 6 को निकालेंगे तो 3 बाई 6, पूरा का पूरा 3 बाई 6 रेशनल नंबर हमारा बाहर निकल गया। दूसरा ऑप्शन ले लें, दूसरा ऑप्शन अगर रूट में लें तो ये हो जाएगा 4 बाई 8, तो भाई 4 का तो 2 निकाल सकते हैं, 8 हम बाहर नहीं निकाल पाएंगे, तो ये ऑप्शन तो होगा नहीं। अगर हम लोग सी ऑप्शन ले लें, सी ऑप्शन होता है 5 बाई 25, ये रूट में, तो हमारा 25 का तो बाहर 5 निकल जाएगा रूट से, लेकिन ये 5 बाहर नहीं निकाल पाएंगे, तो ये ऑप्शन भी नहीं होगा। अगर हम लोग डी वाले को चेक करें तो डी वाला हमारा होता है 36 बाई 18, तो 36 का तो 6 बाहर निकाल सकते हैं, लेकिन 18 बाहर नहीं निकाल पाएंगे, तो ये नहीं होगा। तो ऑप्शन नंबर हमारा पहला आ चुका था एक ही बार में, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है, 14 का p is equal to 9 और q is equal to 36।
आइए देखते हैं 15, least natural number is, least natural number हमारा कौन सा है? तो 1 है भाई, 1 से स्टार्ट होता है नेचुरल नंबर, तो सबसे लीस्ट वही ना होगा। उसके बाद पहले तो 0 आ जाता है, 0 हमारा नेचुरल नंबर नहीं होता, 0 हमारा कैसा नंबर होता है? 0 नंबर हमारा होल नंबर होता है। ठीक है बच्चे, 16 देखते हैं, the greatest negative integer. Greatest मतलब भाई, ग्रेटेस्ट मतलब क्या है? सबसे जो ग्रेटेस्ट निगेटिव इंटीजर होता है, तो निगेटिव इंटीजर, निगेटिव हमारा स्टार्ट कहाँ से होता है? जैसे हमारा 1 से नेचुरल नंबर स्टार्ट होता है तो वैसे ही निगेटिव इंटीजर हमारा -1 से स्टार्ट होता है, और -1 -2, तो -2 जो है -1 के बाद आ रहा है, -2 उसका छोटा होगा। ठीक है, तो -1 सबसे ग्रेटेस्ट होता है। क्या हो जाएगा? -1 आंसर हो जाएगा, -1 हमारा ग्रेटेस्ट होता है सबसे। तो ये था हमारा बच्चे, ठीक है, रैशनल नंबर। रैशनल नंबर को हम लोग एक लेक्चर में पूरा अच्छे से खत्म किए। ठीक है, आपको क्या करना है, जितने टाइप के सवाल आपके सामने हम आपको प्रेजेंट किए हैं, दिखाए हैं, तो इसी तरीके का सवाल इस चैप्टर से बनते हैं और आपको ज़्यादा से ज़्यादा इसी टाइप का सवाल इससे करना है इसी तरीके से। ठीक है, बाकी चाहे आपके पास कोई भी बुक हो, चाहे वो गाइड हो, कुछ भी हो, इसी से आपको प्रैक्टिस करना है और सारे आपको कंसेप्ट आपको एक बार रिवाइज कर दिए। तो बच्चे आपको अगर लेक्चर्स पसंद आए हैं तो प्लीज़ आप वीडियो को, इस लेक्चर को, वीडियो के लाइक ज़रूर करेंगे। ठीक है, उसके बाद शेयर करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा और चैनल सब्सक्राइब करेंगे जो भी बच्चे फर्स्ट टाइम जुड़ रहे हैं, और कमेंट करके बताएंगे कहीं पे भी कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा आप लोग। Thank you so much.